हम लाते हैं टॉप न्यूज़, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ।
Babar Awan साहब ये कह रहे हैं आप कि आपकी जो मीटिंग हुई है उसमें ये जनाब आप लोगों ने आ, प्लान किया है या डिस्कस किया है कि जनाब फ्रेश इलेक्शंस होने चाहिए। फ्रेश इलेक्शंस जबकि क्वेश्चन मार्क है सेंसस पे, जबकि नई जो है उनको अभी होना बाकी है। अगर इस वक्त इन्हीं जो प्रॉब्लम्स खड़ी हुई हैं उनकी मौजूदगी में अगर फ्रेश इलेक्शन की तरफ जाया जाता है तो फिर तो बैक टू स्क्वायर वन वाली सिचुएशन आ जाएगी।
हल्के हुई हैं जी, चौदह हल्के तो टोटल डिस्टर्ब होंगे। दो लाइन की कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट तो ये असेंबली करने के काबिल नहीं रही, इसलिए इसको तोड़ा जाना चाहिए। हम कह रहे हैं अर्ली इलेक्शन कराओ, आज गवर्नमेंट टूटती है, कॉन्स्टिट्यूशन में पूरा फ्रेमवर्क मौजूद है, फौरन इलेक्शन हो जाते हैं।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चौधरी शुजात साहब कहते हैं जनाब कि नेशनल गवर्नमेंट बनेगी तो सारे जो मसाइल हैं उनका हल निकल सकेगा। अगर नेशनल गवर्नमेंट नहीं बनेगी और इसी साल में अगर नहीं बनेगी तो मसाइल जो है मज़ीद बढ़ते और इनका हल कोई नहीं निकलेगा। ना इसका हल केयर टेकर गवर्नमेंट है, क्योंकि केयर टेकर गवर्नमेंट जो है वो अपोजिशन और हुकूमत के अरकान मिल के बनाते हैं, इसलिए केयर टेकर गवर्नमेंट भी इसका हल नहीं है। सो नेशनल गवर्नमेंट बननी चाहिए और नेशनल गवर्नमेंट ही इसका हल है। एक और बात चौधरी शुजात हुसैन साहब कहते हैं, वो कहते हैं जनाब कि मैं लिख के देने के लिए तैयार हूँ कि 2018 में जो वक्त मुख्तस किया गया है इलेक्शंस के लिए उसमें नहीं होंगे। वो कहते हैं जनाब मैं लिख के देता हूँ कि उस तारीख पे इलेक्शंस नहीं हो सकते।
ये तो आप लिख के ले लें, अगले साल अठारह को इलेक्शन नहीं होंगे,
आप कह रहे हैं कि 2018 पे जो इलेक्शंस ड्यू हैं जिस डेट को, उस डेट पे 2018 को इलेक्शन नहीं हो सकते।
बिल्कुल नहीं हो सकता। एक ही सिर्फ है, वो है नेशनल गवर्नमेंट।
अच्छा,
नेशनल गवर्नमेंट बनाएगी तभी काम चलेगा, अदरवाइज इस तरीके से तो काम नहीं चल सकता।
सो आपकी नज़र में एक नेशनल गवर्नमेंट बननी चाहिए, यही हल है इस सारी चीज़ों का।
नया साल शुरू होने से पहले
तो आप कह रहे हैं नया साल शुरू होने से पहले ही, यानी कि एक डेढ़ माह के अंदर अंदर ये सब कुछ हो जाना चाहिए।
जी हाँ, टेकर का जहाँ तक तलक है वो भी नहीं हो सकता।
अच्छा,
वो केयर टेकर गवर्नमेंट जो बननी है वो बननी है लीडर ऑफ the opposition और लीडर ऑफ the house दोनों मिल के एक केयर टेकर गवर्नमेंट बनाएंगे। पीपल्स पार्टी और नून के भी दोनों जो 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 जाएंगे जिसको मुझे उल्लू के कान को बना दे तो वो भी बन जाएगा।
अब इन जवाब क्या है, इन चीज़ों का हल क्या है? इसी तरह देखती है पीटीआई भी। बाबर अवान साहब मेरे साथ मौजूद है, बाबर अवान साहब से पूछते हैं कि वो क्या समझते हैं, क्या उनका अभी भी वही नज़रिया है, वही है पीटीआई का कि जनाब इलेक्शन जो है पहले होने चाहिए और स्नैप इलेक्शंस हो जाने चाहिए और वक्त से पहले होने चाहिए, या वो चौधरी चौधरी शुजात साहब से कुछ मुख्तलिफ राय रखते हैं जी। Thank you very much for joining me Babar Awan साहब।
Thank you very much Rana Mubashar साहब। बिस्मिल्लाह रहमान। अभी उठ के आ रहा हूँ, हमारी कोर कमेटी की एक बड़ी तवील मीटिंग चल रही है और उसमें सारे पाकिस्तान की लीडरशिप बैठी हुई है, इसलिए मैं आपको दो तीन बातें कह देता हूँ जो आपने सवाल किया उसके हवाले से।
हम्म
मैं पहली बात ये कहना चाहता हूँ कि आज पाकिस्तान में सारे इस बात पे मुत्तफ़िक हैं कि there is absolutely no government. Pakistan में हुक्मरानी है ही नहीं, गवर्नेंस तो छोड़ दीजिए, हुकूमत ही नहीं है।
ठीक है,
पहली बात।
ठीक है,
इसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान को एक नए और फ्रेश मैंडेट की ज़रूरत है। और ये हम इसलिए कहती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, सबसे पहले मैंने ये आवाज़ उठाई थी, इसको पार्टी ने बाकायदा फ़ैसला करके कि इलेक्शन नए होने चाहिए और फौरी तौर पे होने चाहिए। उसका सबब ये है कि पाकिस्तान में आपने जो कुछ भी करना है वो कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमवर्क के अंदर करना है। कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क के अंदर इस वक्त जो लोग ये कह रहे हैं कि नहीं होंगे, उनका अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है और उस पॉइंट ऑफ व्यू की वजह यह है कि ये हुकूमत और जो सेनेट में जिसके पास नंबर्स हैं वो अपोजिशन, वो दोनों मिलके अभी तक जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट थी जिसके बाद इलेक्शन होने का चांस पैदा होता था उसको वो नहीं करवा सके। हुकूमत नाकाम हुई है, ट्रेजरी बिल लेके आई है, तीन दफ़ा सेनेट ऑफ पाकिस्तान के अंदर वो अपने नंबर्स को पूरा नहीं कर सके।
ठीक है,
और जो लोअर हाउस है उसमें भी उनके 20 से 30 के दरमियान लोग जो थे वो गैर हाजिर थे, कुछ को उन्होंने माफ़ किया और शो कॉज कर दिया है। अब आ जाइए जो ये सवाल है कि क्या कोई नेशनल गवर्नमेंट बन सकती है उस जी
ठीक। एक मिनट, एक मिनट बाबर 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 अवान साहब, एक मिनट, पहले इसको जरा क्लैरिफाई कर लें।
जी।
आप कह रहे हैं, अभी भी ये कह रहे हैं आप कि आपकी जो है उसमें ये जनाब आप लोगों ने आ, प्लान किया है या डिस्कस किया है कि जनाब फ्रेश इलेक्शंस होने चाहिए। फ्रेश इलेक्शंस जबकि क्वेश्चन मार्क है सेंसस पे, जबकि नई हल्का बंदियां जो हैं उनको अभी होना बाकी है, इन सब के ना होने के बावजूद ये मुकम्मल नहीं हुआ हुआ सब चीज़ें, इसके बावजूद आप समझते हैं कि फ्रेश इलेक्शंस होने चाहिए और वक्त से पहले होने चाहिए?
उसके लिए आईनी रास्ता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ आईनी है और वो रास्ता ये है कि ये गवर्नमेंट फौरी तौर पे असेंबलियों को तोड़े और इलेक्शन करवा दिए जाएं। जो ही असेंबलियों को तोड़ के इलेक्शन करवाना चाहेंगे अगर, तो आइन उसका रास्ता नहीं दूसरी तरफ जब तक सेंसस है उसको पब्लिश नहीं किया जाता जो हो चुका है, उसको एक अमेंडमेंट जो लाई जा रही है उसमें दो बातें कही गई हैं। पहली बात ये कही गई है कि वन टाइम अमेंडमेंट होगी कॉन्स्टिट्यूशनल, और दूसरी बात उसमें ये कही गई है कि प्रोविजनली हम इस पब्लिश कर देते हैं जो उसके रिजल्ट्स हैं। इसलिए हुकूमत चूंकि नाकाम हो रही है या नाकाम कर रही है जमहूरियत को, या इलेक्शन से वो भाग रहे हैं, और जो दो बड़ी पार्टियां हैं वो इलेक्शन से बावजूद सबको दीवार पे लिखा हुआ नजर आ रहा है कि इस वक्त कौन आगे है, किसकी क्या पोजीशन है। इसलिए अगर इस पे इत्तफाक राय करने के बाद और नेशनल असेंबली में वोट देने के बाद सेनेट में अंदर वोट नहीं दिया जा रहा या वोट नहीं लिया जा रहा या हुकूमत नाकाम हो रही है, तो क्या हम पाकिस्तान को किसी डॉक में डाल दें? दूसरा जो रास्ता कहा जा रहा था, इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये कहा है कि हम फ्रेश इलेक्शंस और फौरी इलेक्शंस चाहते हैं, ये आइन का तकाजा भी है, और पाकिस्तान के लोग गवर्नमेंट गवर्नमेंट के बगैर कैसे चल सकता है एक न्यूक्लियर मुल्क?
लेकिन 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 बाबर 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 अवान साहब, एक मिनट एक मिनट बाबर अवान साहब, लेकिन इशू ये है कि अगर इस वक्त इन्हीं प्रॉब्लम्स खड़ी हुई हैं, जो दो प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई मैं कर रहा हूँ, उनके होते हुए उनकी मौजूदगी में अगर फ्रेश इलेक्शन की तरफ जाया जाता है तो फिर तो बैक टू स्क्वायर वन वाली सिचुएशन आ जाएगी।
कोई बैक टू स्क्वायर वन वाली सिचुएशन नहीं है।
तो उस सिचुएशन
गवर्नमेंट जब भी टूटती है इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि जो ही गवर्नमेंट टूटेगी तो इलेक्शन किस तरीके से होंगे, ये एक सूरत है।
नहीं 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 तरीका नहीं नहीं एक एक मिनट एक मिनट एक मिनट बाबर साहब, मैं आपसे आप आप बताइए, आप, आप ज़्यादा बेहतर समझते हैं, आप कानून को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझते हैं, लेकिन मुझे ज़रूर समझाइए इस चीज़ को कि हल्का बंदियां अगर इसी तरह ही हैं और नई नहीं होती तो फिर फ्रेश इलेक्शंस के क्या नताइज निकलेंगे?
दूसरा, ये कहाँ लिखा हुआ कि हल्का बंदियां सारी की सारी जो है वो करना ज़रूरी है? हल्का बंदियां जब भी होती हैं वो पहले जो है उनमें से चौदह हल्के तब्दील होते हैं। ये मैं उस केस सिनेरियो में बात कर रहा हूँ कि अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हो जाती है, हल्कों में इजाफा होता है, सात के सात नए बनेंगे। इस्लामाबाद में अड़तालीस उनचास थे, इक्यावन बावन तिरपन हो जाएंगे। इस तरह की हल्का बंदियाँ, इस पर कौन सा को क़यामत का इंतजार करने की जरूरत है? ये जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
इससे फ़र्क क्या पड़ेगा? इससे फ़र्क क्या पड़ेगा?
ये उस केस में है जब ये सारी अमेंडमेंट हो जाती है और असेंबली टाइम पूरा करती है, हम उस सिनेरियो की बात कर रहे हैं। हम कह रहे हैं अर्ली इलेक्शन कराओ, आज गवर्नमेंट टूटती है, कॉन्स्टिट्यूशन में पूरा फ्रेमवर्क मौजूद है, फौरन इलेक्शन हो जाते हैं। अब एक पहलू ये था, अब मुझे आगे बढ़ने दीजिए, मैं तीन दफा तीन दफा सवाल का जवाब दे चुका हूं, आगे बढ़ने दे जी।
नहीं नहीं मैं मैं मैं, मैं आप जरूर नहीं, आप ठीक है ठीक है, जरूर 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 जरूर। मैं एक आखिरी सवाल इसी इसी चीज़ पे करना चाहूंगा, जरा इस पे क्लैरिफिकेशन हो जाए फिर आगे जरूर चलिए आप। अगर ये इसी तरह इसी स्टैंड पे इसी पोजीशन में अगर नई जो आप कह रहे हैं हल्का बंदियां अगर हो जाएंगी तो उसमें बाद में हो सकती है हल्का बंदियां या इसी वक्त हो जाएंगी हल्का बंदियां?
हल्का बंदियां जी चौदह हल्के तो टोटल डिस्टर्ब होंगे, हल्का बंदियां तो पहले से हुई हुई हैं
ये टूटती है हल्के चौदह चौदह जो डिस्टर्ब होंगे हल्के बाब, बाबर अवान साहब, उसका क्या बनेगा इलेक्शनों के बाद?
जी। वो चार दिन का काम है, वो दो दिन का काम है, वो दो घंटे का काम है।
अच्छा, वो कैसे?
वो इस तरह से कि डिलिमिटेशन जो है वो हर इलेक्शन में हुई हुई है और हल्के पहले से कोई सारे हल्के थोड़े ही डिस्टर्ब होते हैं।
ओके,
मैंने जो बताया वो वो तो घंटों का काम है, दिनों का, उसको ज्यादा से ज्यादा आप कह लीजिए।
अच्छा,
अब इसका जो दूसरा पहलू है, जो कहा जा रहा है कि एक नेशनल गवर्नमेंट बननी चाहिए, ये बहुत अच्छा ख्याल हो सकता है, है ये शायरी है, इसलिए कि नेशनल गवर्नमेंट का कोई कॉन्सेप्ट कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अगर नहीं होगा तो इस गवर्नमेंट को तोड़ के आप नया इलेक्शन तो करा सकते हैं, नेशनल गवर्नमेंट कहीं नहीं लिखा हुआ, फिर वो कहाँ से आएगी?
ओके,
उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करनी पड़ेगी। पहले आप ये दो लाइन की कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट तो ये असेंबली करने के काबिल नहीं रही, तोड़ा जाना चाहिए फौरी तौर पे कि ये नीचे से पास करने के बाद अपर हाउस में जाके अटक गए, पता नहीं क्या हो रहा है। हमें, मैं कोई कमेंट नहीं करना चाहता, लेकिन लोगों को पता है कि क्या हो रहा है। जो खौफजदा है इलेक्शन से, वो सारे के सारे लोग चाहेंगे कि इलेक्शन वक्त पे ना हो और टाइम आगे जाए। टाइम आगे जाएगा तो शायद उनके गुनाह लोग भूल जाएं, शायद उनके लोग भूल जाएं, शायद पनामा को लोग भूल जाएं, शायद जो उन्होंने मोहसिन इंसानियत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबुव्वत के हवाले से जो उस कानून पे भी रहम नहीं किया, जो बहुत मुक़द्दस कानून है और जिसको जो भी छेड़ेगा या दिल आज़ारी इस कानून के हवाले से करेगा, उसमें दो सौ पचानवे सी में उसकी सज़ा लिखी हुई है। तो वो जहाँ तक पहुँच गए, अब वो चाहते हैं कि उनको टाइम मिले, उनको रेस्पाइट मिले। आप आपको मालूम नहीं है नवाज शरीफ ने क्यों जलसों को कैंसिल किया है? जलसों में जाके तकरीर किस जगह करेंगे, ये घरों से बाहर किस तरह से निकलेंगे, जो कुछ उन्होंने किया हुआ है। मुलजिम तो सारे अंदर बैठे हुए हैं और जफरुल्लाह कमेटी ने मुलजिमों के नाम उसमें लिखे हुए हैं। आप जिसके पास नहीं है वो मुझसे आगे पढ़ ले, उसमें नाम जिनके लिखे हुए हैं उनके खिलाफ कुछ नहीं कर रहे। उनके खिलाफ तो फौजदारी मुकदमा, जिस तरह मैंने कहा है कि दिल आजारी पे बनता है बनता है।
कौन कौन से नाम है नसीर, कौन कौन से नाम है बाबर अवान साहब?
ये गवर्नमेंट लीक करे ना जी, आप तो आ, उनको अदालत ने भी कहा हुआ है कि गवर्नमेंट लीक करे, मुझे नाम पता है। उसमें एक खातून एक खातून है, दो मर्द हैं, एक खातून है, दो मर्द हैं।
आप आप कोई हमारे साथ शेयर तो करें। खातून
नहीं, मैं मैं नहीं शेयर करना चाहता नाम, लेकिन एक खातून है और दो मर्द हैं।
खातून वो जो मिनिस्टर है, जो IT की मिनिस्टर है, उनकी बात कर रहे हैं आप?
आगे चलिए राणा साहब, मैंने कह दिया जो आप, आपका हुक्म मैंने मान लिया।
अब नाम बता दें, क्या हो गया बाबर अवान साहब, ऐसी कौन सी बात है?
गवर्नमेंट बताया ना जिसकी जिम्मेदारी है, जो रिपोर्ट छुपा के बैठी हुई है, ये वो
आपके पास आपके पास भी नाम मौजूद है।
नाम इस्लामाबाद शहर पूरे के पास, आप लाहौर में हैं, वहां तक रावी है दरमियान में, पहुंच जाएंगे आप तक भी, आपको भी पता है ना। <laughs>
<laughs> अच्छा चलो, मेरे ख्याल में आप अनुशे रहमान की बात कर रहे हैं कि उनका नाम भी एक खातून का आप जो कह रहे हैं, मेरे ख्याल में आप उनका जिक्र कर रहे हैं। अच्छा खैर, आप नहीं बताना चाहते और आपके पास है, चलो ठीक है, लेकिन क्यों, वजह क्या है, क्यों नहीं बताना चाह रहे वैसे आप? कोई स्पेसिफिक रीजंस है उसके?
देखिए, दो सूरतें हैं इस वक्त इस सूरत हाल को समझने के लिए, दो सूरतें हैं। एक तो एक ख़ास तबका है जो बहुत इस बात पे दुखी है कि पाकिस्तान में उन्होंने वैसा झगड़ा क्यों नहीं करवाया, झगड़ा वो तवक्को कर रहे थे जिस झगड़े के नतीजे में खुदा न खास्ता कोई बदअमनी की लहर, कोई बदअमनी का तूफान और लड़ाई का कोई तोमार बांधा जाता।
हाँ,
और दूसरा हल्का वो है जो मोदी की जुबान बोलता है, उनको इस बात पे बहुत सदमा कि ये देखिए जी, हमने तो इतना इतनी मेहनत करके, आपको पता है पांच दरिया क्रॉस करके धरना पहले आया था, वो धरना उठ भी गया था। दूसरा जो धरना आया पांच दरिया और 300 किलोमीटर का सफर करके वो आया, किसी ने नहीं रोका, उनसे बात करने की कोशिश नहीं की, उनको पैसिफाई करने की कोशिश नहीं की, वजाहत करने की कोशिश। उस वक्त जो तकरीरें थी वो सुनने वाली हैं, वो निकाल के आप जरा दिखाइए लोगों को जरूर। लॉ मिनिस्टर साहब थे फॉर्मर, उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कोई फर्क नहीं है, ये मैं आपको दिखा पार्लियामेंट में, उन्होंने कहा कोई फर्क नहीं है, ये बिल्कुल गलत फहमी। तीन मिनिस्टर्स वहां प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, वो भी आपके पास वीडियो फुटेज मौजूद है, उसमें वो कहते हैं बिल्कुल प्रोपेगेंडा है, कुछ नहीं। अगले दिन कहते हैं क्लरिकल मिस्टेक है, उससे अगले दिन वो कहते हैं ये तो एक साजिश होगी और कुछ लोगों ने कारीगरी के जरिए से ये कर दिया, और उसके अगले दिन वो कहते हैं कि हाँ जी ये हल्फ था, ये तब्दील हो गया। वो लोगों को बताते ही नहीं कि उन्होंने कितनी बड़ी वारदात की। और ये जो सारे वारदातिये हैं उनमें से एक वारदातिया जो पंजाब के अंदर बैठा हुआ है, उस वारदातिये ने तो नदीम मलिक के शो में वो बात कह दी जिसपे सीधा सीधा ताज़ीरात पाकिस्तान में, अब मैं उधर नहीं जाना चाहता, मैं कोई पाकिस्तान में नया झगड़ा नहीं चाहता, लेकिन सीधा सीधा ताज़ीरात पाकिस्तान में लिखा हुआ है कि क्या कार्रवाई उसके खिलाफ की जा सकती। इस इस वक्त
पंजाब में कौन सी वारदात डाली, किसने डाली?
जो वजीर ला कानून है उसने डाली, जिसका अभी मुतालबा हो रहा है, जिसके रेजिग्नेशन का, मैं भी उसके रेजिग्नेशन का मुतालबा करता हूं।
आप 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 राना सनाउल्लाह की बात करें, आप नाम लेते हुए हिचकिचा के मान साहब,
तो आपको पता है मैं बहुत डरपोक आदमी हूं, पूरी कौम जानती है।
ਡਰਪੋਕ ਸ਼ੋਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, आप ऐसी ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਸਿੰਪਥੀ ਨਾ ਲਵੋ, ਸਿੰਪਥੀ ਲੈਣੇ ਦੇ ਚੱਕਰ 'ਚ ਨਾ ਪਾਓ, ਤੁਸੀਂ ਡਰਪੋਕ ਸ਼ੋਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋ। ਖੈਰ ਤੁਸੀਂ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੇ ਬਹਰਹਾਲ, एनीवेज। अच्छा मुझे एक बात बताएं, ये आप कह रहे हैं जनाब कि असेंबलीज जो है वो डिसॉल्व होनी चाहिए और उसके बाद फ्रेश इलेक्शंस होने चाहिए। असेंबलीज क्यों डिसॉल्व करेगी हुकूमत खुद, जब आप खुद कह रहे हैं कि जनाब वो बाय करना चाह रहे हैं टाइम और चाहते ही हैं कि वो इलेक्शन उसी वक्त हो जिस वक्त होने तक वक्त गुजर जाए, सो क्यों हुकूमत असेंबलीज डिसॉल्व करेगी और खुद करेगी?
देखिए दो दो दो, दो तरीके हैं, जिनको नहीं आती उनको मैं समझा देता हूं, लेकिन पूरे पाकिस्तान को आ रही है।
कोई लॉजिकली बात समझ नहीं आती, समझाएं।
पहली बात यह है, पाकिस्तान एक न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी रखने वाला मुल्क है, ये इसके पास इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल्स हैं, बीस करोड़ लोग हैं, हम पाकिस्तान को हॉस्टेज बना दें, एक खानदान की करप्शन का, उसको बचाने के लिए हम हॉस्टेज बना दें, वो खानदान जो आप घर से नहीं निकल सकता, जिसने जलसे कैंसिल करने पड़े, मैं जा रहा हूं जा रहा हूं जा रहा हूं और भाग गया। दूसरी है कि क्या पाकिस्तान के अलावा किसी जगह अर्ली इलेक्शंस हुए जिसको जमहूरियत की मां कहते हैं? बरतानिया में इलेक्शन थ्रीसा मे ने कराया दोबारा, तो क्या हो गया? जमहूरियत चली गई, रुखसत हो गई। जमहूरियत का मकसद अगर करप्शन का तहफ़्फ़ुज़ है तो वो और बात है, जमहूरियत का मकसद अगर आले शरीफ है तो वो और बात है, जमहूरियत का मकसद गॉड फादर वन है, गॉड फादर टू है और सेमी गॉड फादर्स हैं तो वो और बात है। फिर शिंजो एबे ने इलेक्शन करा दिया, क्या हुआ जी जापान, उसकी तरक्की रुक गई सारी की सारी। इस वक्त इंतहाई खतरनाक खेल ये है कि इन्होंने पूरी कोशिश की कि किसी तरीके से जो पाकिस्तान के अवाम में जज्बात अरूज पर रसूल मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के हवाले से हर वक्त होते हैं, उनके सामने फौज को खड़ा कर दिया जाए। अब देखिए कितने नाराज हैं ये कि क्यों आपने फौरी तौर पे मुदाखलत की। मैं ये बात पाकिस्तान के लोगों के लिए आइन में से पढ़ के राना साहब आपकी इजाजत से ये बात कहना चाहता हूं कि दो ड्यूटियां हैं पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की, एक ड्यूटी नहीं है।
जी जी हम्म
मैं आईनी बात कर रहा हूं। पहली ड्यूटी उनकी ये है कि अगर बॉर्डर पे कोई खतरा हो तो बॉर्डर को तहफ़्फ़ुज़ दें।
जी जी
दूसरी उनकी ड्यूटी यह है कि इंटरनल, ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ है कि अंदरूनी तौर पे अगर कोई ऐसी बदअमनी हो तो वो अपनी ड्यूटी करें। उसके लिए गवर्नमेंट ने बुलाया, उसके लिए बाकायदा वजीर दाखिला ने, सेक्रेटरी दाखिला ने उनकी मिन्नत की होगी कि जनाब आप आगे होके इसमें इंटरवीन कीजिए। उनको क्या शौक था? हम सारे ये चाह रहे थे किसी तरीके से झगड़ा, सारे चाह रहे थे कत्लो खून ना हो। ग्यारह लाशें गिरी हैं, ग्यारह लाशें गिरी हैं, ग्यारह लाशें। ये आदमखोर जमहूरियत है, ये मैन ईटर लीडर्स हैं। ये चौदह खा गए मॉडल टाउन में, उसकी रिपोर्ट नहीं बता रहे। ये ग्यारह खा गए नामूस रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन ये खून रायगान जाने वाला नहीं है। जो असल इशू है वो ये है कि इन पे छोड़ दिया जाए और हम सारे चुप जाए। मैं तो आपको आईनी रास्ता बता रहा हूं, आईनी रास्ता यही है कि आप ये कौम की जान छोड़ें, पाकिस्तान को मौका दें।
अच्छा, मुझे एक बात बताएं, मैं मैं एक चीज पूछ, आप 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 आर्टिकल 245 की बात कर रहे हैं, आप आर्टिकल 245 की बात कर रहे हैं, फंक्शंस ऑफ आर्म्ड फोर्सेस की, आर्म्ड फोर्सेस।
जी, इंटरनल डिस्टर्बेंस में भी आर्म्ड फोर्सेस। अच्छा, फिर दूसरी बात यह है कि क्या कोई ट्रिपल वन ब्रिगेड खुद आगे चल के आ गया था, उन्होंने कहा था हम मुदाखलत करने लगे हैं, आपसे संभाला क्या गया?
जी जी
ये जो इस वक्त अरस्तु बैठा हुआ है, इस अरस्तु ने किया क्या? ये अरस्तु कहता है तीन घंटे की खत्म करा दूंगा, तीन दिन तक पूरा पाकिस्तान बंद करा दिया। इस अरस्तु ने कहा इसको इस तरह से मैं संभाल सकता हूं, जो अंदर गुफ्तगू है वो भी इस्लामाबाद में कोई नहीं चुपता कुछ भी, जो पुलिस के साथ और इंतजामिया के साथ जो गुफ्तगू और बढ़ के इसने मारी हैं, लेकिन वो उस अरस्तु ने ये लाशें गिरी हैं जी, पर्चा अभी तक नहीं हुआ, ये खून बहाया जी, पर्चा अभी तक नहीं हुआ। और इनको ये चाहिए था कि ही पुरअमन तरीके से जब आपसे गलती हुई थी, उस गलती का एक ही उपाय था कि गलती के मुलजमों की निशानदेही करते, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी करते और उनके खिलाफ वजारत वाली तादीबी कार्रवाई। और कौन मर जाता है वजारत के बगैर? मैंने वजारत क्या हो गया था, मैंने सेनेट छोड़ दिया तो क्या हो गया? इनको पता नहीं किस तरह से क्या कमाते हैं इस सब में से कि इनको पाकिस्तान का मुफाद नजर नहीं आता, इनको नजर नहीं आती, इनको पाकिस्तान के इदारे नजर नहीं आते, इनको सिक्योरिटी अपरेटस नजर नहीं आता। जो बच्चा जिसका भी मरे, खून अपना हो या पराया हो, नस्ले आदम का खून है आखिर।
और
अच्छा, वो तो ठीक है, वो you are absolutely right कि वो जो ऑपरेशन हुआ that was that was very badly conducted, very poorly conducted operation. Interior minister साहब ने जो पहले कहते रहे जी हाँ जी मैंने ऑपरेशन मॉनिटर कर रहा हूँ, फिर कहते जी मन तो पता ही कोई नहीं ऑपरेशन हो भी रहा सी कि नहीं हो रहा सी। पे 245 पे दोबारा आना चाहूंगा, मुझे उसको जरा दोबारा एक्सप्लेन कर दीजिएगा आप बाबर अवान साहब, जो 245 का है function of armed forces, the armed forces under the direction of the federal government defend Pakistan against external aggression or threat of war and subject to law act in aid of civil power when called upon to do so. इसी की बात करें ना आप।
In aid of civil power क्या है? उनको ये कहा जा रहा है कि हमने कोई जलसा करना है, आपके आके उसकी रखवाली करें, नहीं किया जा सकता। इंटरनल डिस्टर्बेंस हो गई। इंटरनल डिस्टर्बेंस जब भी होगी और सिविल जो इदारे हैं, पुलिस हो गई, जिस तरह ये इनकी एफसी है, ये एफसी मेरे ख्याल में वो फ्रंट नहीं है, ये भी कोई पुलिस या एक तरह की कांस्टेबलरी है जी हाँ।
नहीं नहीं, ये तो फ्रंटियर कांस्टेबलरी है जी। There is a difference, there is a difference between frontier corps and frontier constabulary, दो मुख्तलिफ चीजें।
अच्छा, Thank you for educating us. दूसरा जो इसका था वो ये था कि जब ये नाकाम हो जाएं और एक तरफ ये कहते हैं कि तेरह सौ लोग बैठा होते, इनकी इंटेलिजेंस की रिपोर्ट ये थी, मुझे नहीं पता कितने लोग बैठे हुए थे धरने में। दूसरी तरफ ये कहते हैं साढ़े आठ हजार लोग हम लेके जाए हैं, यानी ट्रिपल फोर्स के साथ भी और वेल इक्विप्ड वह लोगों को जो निहत्थे लोग थे, ये कहता था कि इंडिया के साथ कोई धरने में लोग हैं जो उनकी माँ के ऊपर बैठे, और ये कहता था ये जो अरस्तु है कि वहां पे असला, इसके तो सारे नारे वही निकले उसी तरह के जिस तरह बुश मारता था।
ये आपने आपने इसका नाम अरस्तु क्यों रखा है बाबर अवान साहब?
कभी मिलिएगा बताऊंगा।
<laughs> अच्छा ठीक है जी, अच्छा जी चलिए जी।
जो असल इशू है वो कि पाकिस्तान को क्या हम ये मौका नहीं दे सकते कि पाकिस्तान अपनी लीडरशिप लेके आए, जो लीडरशिप इस हालत में से हमें निकाले। अब देखिए गैस की लोड शेडिंग है इस वक्त, रोटियां नहीं पक रही। एफ एट की मैं बात कर रहा हूँ, ये सबसे जो पॉश सेक्टर्स कहे जाते हैं ना एफ इस्लामाबाद में, उनमें भी नहीं चल रही और बिल्कुल टिमटिमा रहा है हीटर जिस कमरे में बैठा हुआ मैं। बिजली हर दो घंटे के बाद दो घंटे के लिए जाती है।
बाबर अवान साहब, आप गैस की लोड शेडिंग की बात कर रहे हैं ना कि गैस की लोड शेडिंग है और गैस की प्रॉब्लम है और गैस का ये है और गैस का वो है, वो जावेद लतीफ़ साहब याद है आपको? मुस्लिम ले
जी जी।
याद है ना अभी उनको कल परसों आपने देखी होगी सोशल मीडिया पे एक क्लिप भी चल रहा था, जावेद लतीफ़ साहब मुस्लिम लीग नून वाले जिनको जो घेरे में आ गए थे और उनकी वहाँ पे जनाब थोड़ी सी पिटाई शिटाई हो गई थी, याद है ना आपको?
जी जी, वो अवाम की अदालत है ना, नवाज शरीफ कहता है मैं चार जजों को नहीं मानता, मैं नवाब मैं अवाम की अदालत में जाना चाहता हूँ। जरा पूछ लीजिएगा, अवाम की अदालत में आप भी जाना चाहते हैं?
मैं आपको एक खबर दे रहा हूँ बहुत बड़ी, वो ये है कि जावेद लतीफ़ साहब जो हैं, जावेद लतीफ़ साहब, आप गैस गैस का बार बार जिक्र कर रहे हैं, तो मैं आपको एक खबर दे रहा हूँ, एक्सक्लूसिव खबर है और कोई हाथ नहीं डाल रहा इस चीज़ पे, लेकिन मैं आपके साथ शेयर करूँ क्योंकि आप ज़रा दलेर आदमी हैं।
जी प्लीज। प्लीज, प्लीज।
जावेद लतीफ़ साहब जो हैं वो कितने अपने हलके में, अपने एरिए में इतने वहाँ पे गैस स्टेशन चला रहे हैं, वो तो सारी दुनिया को पता है, लेकिन वो कैसे चला रहे हैं वो भी पता है सर।
जी। नहीं
ऐसे है कि उनके नीचे से जो गैस की पाइप जा रही है इतनी मोटी, वो मुफ्त में चल रहे हैं।
जी, Don't tell me जी, ये कैसे हो सकता है?
ए तको ना फिर तुसी सुई गैस वाले को पूछो ना कैसे हो रहा है ये, और नीचे से गैस जनाब इतनी जा रही है और वो गैस किधर से आ रही है उसका तो हिसाब किताब ही कोई नहीं है।
ओ मेरे खुदा,
ये गैस वालों से पूछे कि जनाब वो गैस गैस की पाइप जो पड़ी हुई है वो उस गैस की पाइप से कितनी गैस चोरी हो रही है और कितनी गैस के उधर पंप वहां पे खुले हुए हैं, वो जावेद लतीफ़ साहब से पूछें आप।
ओ मेरे खुदा, ओ मेरे खुदा, ये तो अच्छा, वही गैस उनको चढ़ गई और वो अवाम की अदालत में पहुंच गए थे। और ना, जो वीडियो मैंने देखी उसमें मुझे तो पब्लिक थी और यूथ थी, और इसीलिए तो ये जलसों में नहीं जा रहे।
ए फिर ये तो तुसी पूछो ना।
अच्छा, थोड़ा सा ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव हो के मैं बात करूं, एनालाइज करना चाहता हूं, इसलिए कि कौम के सामने इस वक्त सिर्फ दो रास्ते रह गए हैं। एक रास्ता ये है कि ये स्टेटस को छह महीने मजीद चलता रहे और इस स्टेटस को के नतीजे में पाकिस्तान में मोदी की जुबान बोली जाती रही, उसके लिए मुंह नवाज शरीफ साहब, उसके लिए मुंह ये जो नाम आप ले रहे हैं उनका हिले। और ये जो लोहे के चने थे, लोहे के चने कुछ तो लंदन में जाके लोहे के चने ज़ेरे ज़मीन चले गए, उसमें बेटे भी शामिल हैं, समदी भी शामिल हैं, और कुछ जो लोहे के चने आपने देखा ये चार पांच, अब उनको आप बता दें राना साहब, आप बताइए, Mubashar साहब उनको बताइए प्लीज, उनको कहिए कि धरना चला गया, अब लोहे के चनों बाहर निकल आओ। ये जो लोहे के चने, इनके ऊपर हम दूसरी सूरत यह कि हम पाकिस्तान पूरा छोड़ देते हैं, तो कोई ताल्लुक ही नहीं है। देखिए जिनको डेढ़ करोड़ वोट मिला हुआ है वो बैठ के कहें कि 20 करोड़ लोगों को हम हॉस्टेज करके रखेंगे, ये नहीं चल सकता। इस तरह से मुल्क किसी कीमत पे भी नहीं चल सकता। एक ही रास्ता जो आईनी रास्ता हम कह रहे हैं, तहरीक इंसाफ बार बार कह रही है, वो ये है कि दोबारा फौरी तौर पे इलेक्शन हो। अच्छा, इसका एक और एक और पहलू भी है, ये क्या चाहते हैं ये मैं बता दूं राना साहब, एक मिनट।
ओके ओके बस हाँ
ये ये चाहते हैं कि कोई तरीका ऐसा निकले, कोई ट्रक चला जाए पीटीवी की तरफ, कोई जवान छलांग लगा के दरवाजे के अंदर चला जाए, ताकि हम कहें देखें जी हमारे साथ बड़ा जुल्म हो गया।
हाँ जी।
ये नहीं हुआ, इसलिए ये दुखी हैं, ये परेशान हैं, इसलिए ये चीख रहे हैं, ये कहते हैं। और मैं एक और नैरेटिव इन्होंने बिल्ड करने की कोशिश किया, उस नैरेटिव पे मैं बात करना चाहता हूं। ये कहते हैं पाकिस्तान को शिकस्त हो गई, यानी पाकिस्तान की फतह इस बात पे थी कि खुदा ना खास्ता की पाकिस्तान की सड़कों पे आग लगती, पाकिस्तान के मोहल्ले जलते, पाकिस्तान में खुदा ना करे इनके मुंह में खाक जो है ऐसा कि पाकिस्तान में कोई खाना जंगी होती।
आमीन।
और वो बोलने वाले कौन से लोग हैं? कुछ वो हैं जिन्होंने करोड़ों कमाए हैं पैंतीस पंक्चर वाले से, कुछ वो हैं जिन्होंने कर्जे माफ कराए हुए हैं, कुछ वो हैं जिनके ऊपर जिस तरह आपने कहा ना गैस का नलका जा रहा है वहां ओकाड़े से या कौन सा इलाका है वहां से जा रहा है जो गैस का नलका जा रहा है जिसके ऊपर जी जी जो आप आपकी जो ब्रेकिंग न्यूज है वो।
जावेद जावेद लतीफ साहब के हल्के में।
और ये दूसरे वो हैं जिनके नीचे से सारे खजाने के नलके गुजर रहे हैं,
हाँ। हाँ।
यानी एक एक जो एक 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 मैं अब क्या कहूं, मैं नाम नहीं लेना चाहता, मुझे ताना दे देंगे कि मैं नाम नहीं लेता। लोग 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 यहां साथ हमारे बन रही है मोटरवे, आप पता जाके करें कौन खरीद रहा है, और वो बड़े बैठे हुए अल्लामे होते हैं, पता लगता है इनसे बड़ा ना कोई रिपोर्टर है, ना कोई सहाफत का कोई अतालीक है, ना कुछ और है।
नहीं दियो ना तुसी।
और यानी हद हो गई है प्लंडर की, लूट की, मारा मारी की, डकैती लग रही है पाकिस्तान के वसाइल के ऊपर, और हर रोज मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, कोई रोकने वाला नहीं है। आज आपने देखा कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुदैबिया का जो मुकदमा था उसमें भी जो जाने वाले थे, अब मैं तबसरा नहीं करता, प्रोसिक्यूटर साहब की परफॉर्मेंस पूरी कौम ने देख ली, जो सवाल पूछा जाए जवाब उनके पास नहीं है। इस वक्त हम ये तवक्को कर रहे हैं कि कौमी इदारे और ख़ास तौर जो एहतसाब का इदारा है, जस्टिस,
अच्छा, ये ओरिजिनल ओरिजिनल जो रेफरेंस है, ओरिजिनल रेफरेंस किधर है नैब के पास जो हुदैबिया का था वो किधर गया?
सारा कुछ मौजूद है जी। ओरिजिनल रेफरेंस फाइल कहाँ हुआ है? कोर्ट में। कोर्ट का रिकॉर्ड तो नहीं जला ना, बाकी रिकॉर्ड लिए। इसलिए इस पे जो कौम की तवक्कुआत हैं वो ये हैं कि जो ट्रायल्स होने हैं वो जल्दी हों, जो फैसले होने हैं वो जल्दी हों। इनकी दुआएं नहीं हैं, इनकी साजिशें हैं, इनकी दुआएं नहीं हैं, मुनाजात नहीं है, इनकी बाकायदा मैनेजमेंट है जिसके ज़रिए से ये चाहेंगे कि ये फैसले कभी ना हो।
अच्छा, मुझे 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 चीज़ों के जवाब चाहिए बाबर अवान साहब आपसे।
जी प्लीज़।
आप क्योंकि जाते भी हैं अदालतों में और बड़े वहाँ पे गजते वज के ਗੱਜ ਵੱਜ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਇਹ ਮਾਡਲ ਟਾਊਨ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਆਣੀ ਸੀ ਸਾਹਮਣੇ, ਉਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਈ?
प्लीज़।
ਨੰਬਰ 1। ਨੰਬਰ 2, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਜਨਾਬ ਦਾ ਕੇਸ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਬੜਾ ਅਰਸਾ ਪਹਿਲੇ ਆਣਾ ਸੀ ਸਾਹਮਣੇ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ? ਅੱਜ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਨਾਬ ਕਿ ਹੁਦੈਬੀਆ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੈਫਰੈਂਸ ਹੈ वो जनाब ओरिजिनल जो रेफरेंस है वो वो ही नहीं है।
ये नहीं है हमारे पास। ये क्या what is happening why first of all the question is कि डिले इतना क्यों हुआ? क्योंकि ये पहले आना चाहिए था और ये कहा गया था अदालतों से कि पहले आएंगे, नहीं आए, क्यों नहीं आए? वन सेकेंडली वो ओरिजिनल रेफरेंस कहाँ गया हुदैबिया का?
चलिए देखिए, पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसको आप मेरी फीलिंग, मेरा हंच और मेरा गेस वर्क कह लीजिए कि बहुत जल्द जो रिपोर्ट है जस्टिस नजफी की, सानिया मॉडल टाउन की, मैं ये उनके शोहदा को भी कह रहा हूँ, डॉक्टर ताहिर कादरी साहब को कह रहा हूँ, मेरा हंच है, गेस वर्क है मेरा, रिपोर्ट सामने आएगी इंशाअल्लाह। इसको आप सवाल ही पैदा नहीं ये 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 देखिए ना, जजमेंट रिजर्व हुई है लाहौर हाई कोर्ट में, और
नहीं, कब तक आएगी जी? ये बड़े अरसे से सुन रहा हूँ मैं, ये आएगी आएगी, कब आएगी? नहीं वो ठीक है, लेकिन कब आएगी जी, मुझे तो आप समझाए ना।
मैं, मैंने जो कहना था कह दिया ना जी। दूसरा उसके बाद जो आपने कहा कि ये बताएं कि रेफरेंस कहाँ है, रेफरेंस आज इस के पास जेब में तो नहीं हो सकता ना, लेकिन अदालत में मौजूद है, उनके पास नहीं हो सकता, लेकिन जेआईटी की वॉल्यूम नंबर एट में और एट ए में मौजूद है। आज नहीं था ना जी इसका, इसके ऊपर तो मैं उनकी कॉम्पिटेंस के ऊपर जाता ना, जो साहब पेश हुए हुए थे कि वो, वो, वो पेपर्स ठीक नहीं लेके गए।
अच्छा ओके, तो इसीलिए इसीलिए उन्होंने वॉल्यूम एट की एट भी मंगवाया।
एट मंगवाया है, एट ए मंगवाया है, और उसके साथ ही कमिट किया था जो प्रोसिक्यूटर साहब इनके पेश हुए थे पिछले, जब जस्टिस खोसा साहब ने फैसला किया था, उस फैसले के वक्त जो पैराग्राफ्स हैं दस ग्यारह बारह वो पढ़ लें जस्टिस खोसा साहब का, उसमें उन्होंने कमिट किया हुआ कि हम ये खोलेंगे।
हाँ हाँ जी जी हम्म
अच्छा, अब ये है, उसमें एक ही सवाल है जो लोगों को एजुकेट करने के लिए मालूम होना चाहिए, वो ये है कि क्या साल डेढ़ साल बाद ये केस खुल सकता है? उसका जवाब है जी हाँ। उस पर कोई मुकदमा है सुप्रीम कोर्ट में? उसका जवाब है जी हाँ। वो मुकदमा किसका है? जी नवाज शरीफ का है। वो क्या फौजदारी मुकदमा था? जी हाँ, वो फौजदारी मुकदमा था। उसमें कितना डिले था? उसमें आठ साल से ज्यादा डिले था। डिले क्या था? नवाज शरीफ साहब को सजा हुई थी, इन्होंने पाँव पकड़े और जो इनका पसंदीदा जनरल मुशर्रफ था उसने इनको बाहर जाने दिया, और इनके पसंदीदा जो बादशाह थे वो आए, उन्होंने आके पाकिस्तान के लोगों को जब ये कहते थे मदीने वाली सरकार ने बुलाया है, उन्होंने माफीनामा इनका दिखा दिया था, नेट पे पड़ा हुआ है। हुआ ये है कि ये जो इस वक्त जिसके बारे में कहा जा रहा है ना कि डिले है, डिले आठ साल की कंडोन की हुई है, और जस्टिस तसद्दुक जिलानी साहब उनकी जजमेंट है, और उन्होंने ग्राउंड जो ली थी वो ये ली थी कि चूंकि डोगर की कोर्ट्स थी इसलिए हम उसमें नहीं गए। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट थी भाई, जो भी बैठा हुआ था, और ये इन्होंने आर्ट्स आने के बाद भी इन्होंने डिले किया, एक एक दिन एक्सप्लेन करना पड़ता है, इसलिए नवाज शरीफ का मुकदमा ही लगता है।
तो
ये डिले तो उसके मुकाबले में कोई मेरे ख्याल में कोई पांच सौ गुना कम बनता है ये डिले।
सो एक प्रेसिडेंट 19-20 के फर्क से मौजूद है।
जी जी मौजूद है, वो बड़ा ओवरवेलमिंग ओवरवेलमिंग उसमें तो आठ नौ साल का डिले उन्होंने कंडोन किया हुआ है। उन्होंने कहा फौजदारी मुकदमे में डिले क्या होता है, तो ये केस तो कभी मेरिट पे डिसाइड नहीं हुआ।
अच्छा।
लाहौर हाई कोर्ट के दो जज एक तरफ थे और एक जज एक तरफ।
अच्छा, एक एक आपने एक आपने खबर एक आपने बाबर अवान साहब खबर दे दी, आपने कहा जी कि मॉडल टाउन की रिपोर्ट जो है बहुत जल्द सामने आने वाली है, ठीक है जी।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह।
अच्छा चले, ये आपकी खबर है। आप कहते हैं जी मॉडल टाउन की रिपोर्ट बहुत जल्दी सामने आने वाली है और आपने कहा जी मैंने जो कहना था मैंने कह दिया। मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ कि ये जो आगे, इससे आगे थोड़ा सा चलना चाह रहा हूँ, वो ये है कि आपने शुरू में कहा था, जिस चीज़ पे मैं कह रहा था जनाब कि ये आ, जैसे चौधरी शुजात साहब मंझे हुए सियासतदान हैं, प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं, वो कहते हैं जी कि नेशनल गवर्नमेंट के अलावा कोई हल नहीं है। आप कहते हैं जी कि कानूनी तौर पे कॉन्स्टिट्यूशन अगर सामने रखा जाए, आइन को सामने रखा जाए तो ये हल नहीं है इसका। लेकिन क्या ऐसा हो सकता है, क्या ऐसा मुमकिन है कि जो चौधरी शुजात साहब कह रहे हैं उनके कहने के मुताबिक कोई कोर्ट जो है कोई इंटरप्रिटेशन का आइन की ऐसी कर सकती है कि नेशनल गवर्नमेंट की तरफ चला जाए? क्योंकि कानूनी राय पूछ रहा हूँ।
देखिए, जो चौधरी साहब तजर्बाकार सियासतदान हैं, बड़े ज़ीरक आदमी हैं, मेरे दोस्त हैं, मेरे साथ राब्ता भी रहता है। चौधरी साहब भी कॉल करते हैं, मैं भी करता रहता हूँ, परवेज़ इलाही साहब भी कॉल करते हैं, मैं भी करता रहता हूँ। हैविंग सेड that, जो पाकिस्तान के अंदर कौन सा मुकदमा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने जिसमें कोई ऐसा ऑर्डर कोई तवक्को करे, एक बात। दूसरा ये है कि वो कौन से हालात हैं जिसमें हम कहेंगे कॉन्स्टिट्यूशन को उठा के हम अलहदा रखते हैं और जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा हुआ है कि अर्ली इलेक्शन भी और हर तरह के इलेक्शन भी किए जा सकते हैं, किसी जगह इम्तना नहीं है, किसी जगह मुमानियत नहीं है, किसी जगह कोई रुकावट नहीं है, और तरीका लिखा हुआ है उसके बाद कौन करवाएगा वो इलेक्शन, उसको कहाँ लेके जाएंगे अगर हम ये बनाना चाहते हैं, कोई लोग दोस्त ये तजवीज़ करते हैं कि बने। इसलिए हम तो कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक हम पाकिस्तान की इस वक्त सबसे बड़ी federal democratic party है, इसलिए हम आइन की बात ही करेंगे।
लेकिन don't you think so Babar, okay I got your point. अच्छा चले बाबर अवान साहब, अगर आपके आपकी बात को अगर दुरुस्त समझ लिया जाए, जैसे आप कानूनी राय दे रहे हैं उसको दुरुस्त समझ लिया जाए, तो क्या आप समझते हैं कि जो केयर टेकर सेटअप आएगा, केयर टेकर सेटअप तो आएगा कि ऑपोजिशन और गवर्नमेंट जो है वो मिल के केयर टेकर सेटअप बनाएगी, सो उस केयर टेकर सेटअप में फिर रिजल्ट क्या निकलेगा? वो don't you think back to square one वाली सिचुएशन हो जाएगी इंतखाबात में?
नहीं, मैं नहीं समझता कि ऐसा है। देखिए जी, कोई ऐसा आदमी जिस तरह पैंतीस पंक्चर वाला था या कोई और था, उस तरह का बंदा तो आप कोई कबूल नहीं करेगा, एक बात। दूसरा ये है कि ऑपोजिशन का मतलब सिर्फ ऑपोजिशन लीडर नहीं होता, ऑपोजिशन का मतलब एक मीनिंगफुल, इसके ऊपर दो मुकदमे, एक चेयरमैन नैब का मुकदमा है और एक प्रोसिक्यूटर जनरल अकाउंटेबिलिटी का, जिसमें मीनिंगफुल कंसल्टेटिव प्रोसेस को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने डिफाइन किया हुआ है। इसलिए ये कोई फिक्र वाली बात नहीं है। जब let the bridge come will cross it, और उस वक्त भी आप देखेंगे कि जो हालात आ रहे हैं उनके मुताबिक जो भी डिस्पेंसेशन बनती है उसमें करेक्शन के लिए उस वक्त की जो पॉलिटिकल प्लेयर्स होंगे, जब ये डिस्पेंसेशन बनती है, सदर बैठा हुआ है, एक ऑर्डिनेंस आ सकता है 120 डेज के जरिए, जिसके जरिए से कोई आर्जी लेजिस्लेशन करके पाकिस्तान में फेयर और फ्री ख्वाब इलेक्शन का पूरा किया जा सकता है। और इलेक्शन में इस दफा जो गिनने वाले हैं उनकी कोई अहमियत नहीं होगी, वोट डालने वालों की होगी।
वो कैसे, जरा समझाइएगा।
तीन उसके मॉडल्स हैं। एक तो ये कि अगर चार हलके जो खुले हुए हैं उनको आप देखें तो गिनने वालों ने पिछला जो रिजल्ट था वो मुरतब किया। किसी जगह पे कचरा पड़ा हुआ है, किसी जगह पे खाली लिफाफे पड़े हुए हैं।
ठीक है,
चार हलके जो खुले, हर हलके में पचानवे हजार, नब्बे हजार, और चौधरी निसार जब वो इंटीरियर मिनिस्टर थे उन्होंने कहा कि सत्तर पचहत्तर हजार वोट ऐसा है जिसके अंगूठों की शनाख्त नहीं कर सकता नादरा। तो ये कौन से इलेक्शन थे, तो ये कहां से वोटें आ रही थी?
ठीक है, ठीक है, ठीक है,
और फिर सबसे बड़ा इसका सबूत यह है कि नवाज शरीफ ने जब गिनती बंद हो गई थी उस वक्त रात को नौ बजे या साढ़े नौ बजे तकरीर करते हुए उसने कहा कि मुझे टू थर्ड मेजोरिटी देना। वो किसको कह रहा था? आप और मैं तो वोट डाल के घर चले गए थे। वो किसको कह रहा था?
हाँ, हाँ,
गिनने वालों को।
तो गिनने वालों ने नवाज शरीफ साहब की बात क्यों मानी?
उस वक्त एक सियासी चीफ जस्टिस बैठा हुआ था जो इनका सियासी कजन था रिलेशन के एतबार से भी और फैक्चुअली भी, और उसने बुला के क्या किया आरओस के साथ, ये आरओस से पूछिए, उस वक्त कुछ लोग रिटायर हो गए। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन में मैं कोई तकरीबन कुछ हफ्ते पहले मैं केस के लिए गया तो दो आए जो आरओस लगे हुए थे, दोनों ने मुझे खुद पकड़ के अपनी अपनी कहानी सुनाई।
हाँ।
वो कहानी एक एक किताब है पूरी अलहदा से, किस तरह की धमकियां हुई, क्या उनको जिल्लत और किस तरह से उनको एम्बेरसमेंट का सामना करना पड़ा। और पाकिस्तान की बाईस सियासी जमातों ने उस इलेक्शन के हवाले से कहा कि ये रिग्ड इलेक्शन है।
अच्छा, लेकिन आप बात कर रहे हैं पुराने चीफ जस्टिस की, फॉर्मर चीफ जस्टिस की बात कर रहे हैं ना आप, उस वक्त जो मौजूद थे इलेक्शंस के वक्त पे, उन्हीं की बात कर रहे हैं ना आप?
जी।
तो उनको उनको क्या वादा किया गया था कि उनको प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बनाया जाएगा?
वादा आपने बता दिया है, मैं इस पे तबसरा ही कर सकता हूँ, हंस देता हूँ।
फिर जोरदार सोना फिर।
ठीक है,
बाबर अवान साहब, thank you very much for coming over to my show जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
welcome.
Babar Awan साहब मेरे शो में मौजूद थे जी, और बाबर अवान साहब कहते हैं जी कि पीटीआई ने फैसला ये किया है जनाब कि अर्ली इलेक्शंस होने चाहिए और अर्ली इलेक्शंस ही सारे मसाइल का हल है, लेकिन कुछ आवाज़ें और भी आ रही हैं क्योंकि चौधरी शुजात साहब कहते हैं कि वो लिख के देने के लिए तैयार हैं कि जनाब जो तारीख दी गई है इलेक्शंस की, जिस तारीख पे इलेक्शंस होने हैं दो हज़ार अठारह में, उस तारीख में इलेक्शंस नहीं होंगे। और दूसरा वो कहते हैं चौधरी शुजात हुसैन साहब कि जनाब इलेक्शंस तो बात की बात है, लेकिन जो हल है वो नेशनल गवर्नमेंट है और नेशनल गवर्नमेंट है। लेकिन इस चीज़ से इत्तेफाक नहीं करते पीटीआई वाले और बाबर अवान साहब भी इस चीज़ से इत्तेफाक नहीं करते। But anyways let's see, we are keeping our fingers crossed. कल क्या होता है हम उसको देखने के लिए मुंतज़िर हैं। फ़िलहाल Rana Mubashar को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।